Hello friends, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल IndoLogus में। आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं स्पोर्ट्स से रिलेटेड उनके Cups and Trophies को। देखो ये टॉपिक जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके किसी भी एग्जाम्स के लिए, एंड खास करके वनडे एग्जाम्स में इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा कि थॉमस कप किस खेल से संबंधित है, या फिर उबर कप किस खेल से संबंधित है, डेविस कप किस खेल से संबंधित है। तो इस तरह के प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को अंत तक देखिए। लेक्चर कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं अपना पहला प्रश्न। प्रश्न है, थॉमस कप और उबर कप का संबंध किस खेल से है? तो ये दोनों कप जो है रिलेटेड हैं बैडमिंटन से। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। एंड बात करें थॉमस कप की, तो देखो थॉमस कप में जो है यहाँ पर मेन पार्टिसिपेट करते हैं, एंड जो उबर कप है यहाँ पर जो है वीमेन पार्टिसिपेट करती हैं। एंड थॉमस कप अभी हाल ही में खबर में भी रहा है क्योंकि इंडिया ने अपना पहला थॉमस कप जीता है कल। तो बात कर लेते हैं, तो इंडिया ने यहाँ पे इतिहास रच दिया है, इन्होंने अपना पहला थॉमस कप टाइटल जीता है हमारे भारत ने। एंड भारत ने फाइनल में हराया किसे? तो भारत ने हराया इंडोनेशिया को, जो कि चौदह बार इस थॉमस कप की चैंपियन रह चुकी है। थॉमस कप किससे रिलेटेड है वो तो मैंने आपको बता दिया, बैडमिंटन से। कुछ प्लेयर्स देख लेते हैं हमारे भारत के जो बैडमिंटन खेलते हैं, जैसे कि हैं किदाम्बी श्रीकांत, लक्ष्य सेन, सात्विक साईराज, रंकी रेड्डी, चिराग शेट्टी। ये जो हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है बैडमिंटन के, जो अभी काफ़ी ज़्यादा खबर में है, तो इनका नाम जरूर याद रखिए। आपसे पूछ लिया जा सकता है कि लक्ष्य सेन किस खेल से संबंधित है या फिर किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है। एंड यह टूर्नामेंट जो है थॉमस कप 2022 का, ये कहाँ पर आयोजित हुआ? तो थाईलैंड के बैंकॉक में इसे आयोजित किया गया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगला प्रश्न है, सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? तो सुदीरमन का भी संबंध जो है बैडमिंटन से ही है, तो याद रखिएगा ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। एंड एक है योनेक्स कप। योनेक्स कप जो है ये भी बैडमिंटन से रिलेटेड ही है। एंड आपने योनेक्स कंपनी का आपने रैकेट भी देखा होगा बैडमिंटन का, तो उससे आप याद रख सकते हो योनेक्स का जो है, योनेक्स कप किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो है अगला प्रश्न है, सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? एंड ये देखो ये प्रश्न जो है बहुत बार रिपीट हुआ एग्जाम में। तो सुल्तान अजलान शाह कप जो है ये संबंधित है हॉकी से, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। एंड अभी आपको सभी को पता होगा हॉकी के प्लेयर जो है काफ़ी ज़्यादा खबर में भी रह रहे हैं, जैसे कि मनप्रीत सिंह है जो हमारे भारतीय टीम के कप्तान हैं, पी आर पी जो है पी आर श्रीजेश हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा खबर में रहते हैं, गोलकीपर है हमारे भारतीय टीम के। तो सुल्तान अजलान शाह कप जो है हॉकी से रिलेटेड है। एंड अन्य जो कप है बात करें हॉकी से रिलेटेड वो है Maharaja Ranjit Singh gold cup, Guru Nanak Dev gold cup, Rangaswamy cup, ये तीनों कप जो हैं ये भी हॉकी से ही रिलेटेड है, तो इनको भी याद रखिएगा।
इसके बाद अगर हम बात करें प्रश्न की तो वह है डेविस कप पूछा जा रहा है आपसे कि Davis Cup is related to which sports. तो डेविस कप का संबंध है ऑप्शन ए टेनिस से। टेनिस के प्लेयर आप सबको पता होगा, नोवाक जोकोविच हैं, हमारे राफेल नडाल हो गए, ये काफ़ी ज़्यादा वर्ल्ड फेमस प्लेयर हैं राफेल नडाल, नोवाक जोकोविच। इंडिया की बात करें तो सुमित नाडल हैं एक, तो उनका भी नाम याद रख सकते हैं, वो टेनिस से रिलेटेड हैं। एंड डेविस कप की बात करें तो यहाँ पर जो है पुरुष पार्टिसिपेट करते हैं इस कप के लिए। एंड महिलाओं की बात करें टेनिस में तो वो है बिली जीन किंग कप, ठीक है, इसमें महिलाएं पार्टिसिपेट करती हैं। एंड डेविस कप जो है पुरुषों का है, याद रख सकते हैं। इसके बाद है डुरंड कप। डुरंड कप भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। तो डुरंड कप जो है इसका संबंध किस स्पोर्ट्स से है, तो इसका संबंध जो है वो है फुटबॉल से। ऑप्शन भी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। एंड बात करें फुटबॉल के जो कप एंड Trophies है उनको, तो देखो ये है आपके फुटबॉल के Cups and Trophies, यहाँ पर आपको फुटबॉल दिख रहा होगा। एंड ये देखो फुटबॉल के कुछ मशहूर खिलाड़ी हैं जैसे कि रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल के लिए खेलते हैं, ये है लियोन मेसी जो कि अर्जेंटीना के लिए खेलते हैं, एंड ये हमारे भारत के सुनील छेत्री। तो ये सभी खिलाड़ी जो है फुटबॉल से रिलेटेड हैं, इंपॉर्टेंट है। बात करें कप एंड Trophies की तो एक है रोवर्स कप, फिर है मेर्डेका कप, संतोष ट्रॉफी, ये याद रखिएगा बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, किससे रिलेटेड है, फुटबॉल से रिलेटेड है। फिर एक विट्टल ट्रॉफी, फिर है सुब्रतो मुखर्जी ट्रॉफी, ये सभी जो है फुटबॉल से रिलेटेड है, आपको याद रखना है। इसके बाद है इनमें से कौन सी ट्रॉफी जो है क्रिकेट से संबंधित है, तो इनमें से जो ट्रॉफी है दिलीप ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी, विजय हजारे ट्रॉफी, इनका इन सभी का संबंध जो है क्रिकेट से है। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। दिलीप, रणजी, विजय हजारे सभी किससे संबंधित है, क्रिकेट से रिलेटेड है। बात करें यहाँ पर हम क्रिकेट के कप एंड Trophies की, तो देखो देवधर ट्रॉफी याद रखिएगा पूछा आता है, रणजी ट्रॉफी याद रख सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। एंड रणजी ट्रॉफी के लिए आप एक ट्रिक लगा सकते हो, देखो हम क्रिकेट में रन लेते हैं भाग भाग के, तो रन से आप रणजी याद रख सकते हो। एक है ईरानी ट्रॉफी, फिर है दिलीप ट्रॉफी, एक है विजय हजारे ट्रॉफी। देखो क्रिकेट में अगर हम बात करें तो बहुत से प्लेयर जो है हजारों हज़ार रन बनाते हैं, किसी ने दस हज़ार का रिकॉर्ड बनाया है, किसी ने सबसे ज़्यादा रन बनाया है, तो वो भी हज़ार में ही काउंटिंग होती है उसकी। तो इससे आप याद रख सकते हो, हज़ार से कनेक्ट कर सकते हो विजय हजारे को, ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी किससे रिलेटेड है, क्रिकेट से। तो आपने सुना भी होगा कि हाँ पाँच हज़ार रन बनाने वाले सबसे तेज़ खिलाड़ी ये बने, दस हज़ार सबसे तेज़ बनाने वाले एक खिलाड़ी बने, तो इंपॉर्टेंट है, हज़ार से आप कनेक्ट कर सकते हैं थोड़ा सा। मुश्ताक अली ट्रॉफी भी याद रखिए, ये भी क्रिकेट से रिलेटेड है। फिर एक द एशेस, ये जो है बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। द एशेस जो है एक क्रिकेट टूर्नामेंट होता है टेस्ट क्रिकेट का, ठीक है, टेस्ट क्रिकेट की मैं बात कर रहा हूँ। एंड किसके बीच में होता है, इंग्लैंड एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच यह खेला जाता है द एशेस, याद रख सकते हैं। यह सीरीज होती है, टूर्नामेंट सॉरी टूर्नामेंट नहीं सीरीज होती है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। एक है C K Naidu cup, C K Naidu cup भी क्रिकेट से रिलेटेड है। तो सी के नायडू को हम कैसे कनेक्ट करेंगे, एक अंबती रायडू क्रिकेटर है हमारे भारत के, अभी काफ़ी ज़्यादा खबर में भी हैं एंड कल परसों इन्होंने घोषणा भी कर दी अपने रिटायरमेंट की आईपीएल से। ये है देखो अंबती रायडू, तो रायडू से आप कनेक्ट कर सकते हो सी के नायडू को, याद रख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप तस्वीर में देख रहे हैं विराट कोहली जी हैं।
इसके बाद बात करें राइडर कप किस खेल से संबंधित है, तो राइडर कप का संबंध जो है वो है गोल्फ से, याद रखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एंड बात करें यहाँ पर हम एक है सोलहिम कप, सोलहिम कप का भी संबंध जो है गोल्फ से है, यहाँ पर जो है महिलाएं पार्टिसिपेट करती हैं। अच्छा, आप किसी भारतीय खिलाड़ी का नाम बता सकते हो जो गोल्फ खेलते हैं? चलो मैं एक आपको हिंट देता हूँ, वो मिल्खा जी के पुत्र हैं, उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बता सकते हैं, वह गोल्फ के खिलाड़ी हैं। तो देखते हैं किन किन को यह प्रश्न का उत्तर पता है। इसके बाद है एजरा कप। एजरा कप का संबंध किस खेल से है? तो एजरा कप का संबंध जो है वो पोलो से है, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। पोलो देखो एक तरह का गेम होता है जो घोड़े पे बैठ के खेला जाता है। यहाँ पे देखो ये घोड़े पे बैठे हुए हैं एंड इनके हाथ में एक स्टिक होती है, फिर ये जो बॉल को है मारते हैं, ठीक है। तो इस तरह का गेम है ये पोलो, याद रख सकते हैं एजरा कप, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो नेहरू ट्रॉफी जो है ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एंड इसका संबंध है बोट रेस से। एंड यहाँ आप देख सकते हो इस तरह की लंबी लंबी बोट्स होते हैं जिसपे रेस कराया जाता है। ये आपने इस तरह की तस्वीर किस मूवी में देखी होगी? अगर आपने टाइगर श्रॉफ का बागी मूवी देखा है, बागी, तो उसमें देखो इस तरह का रेस कराया जाता है, तो वहाँ पर आपने देखा होगा शायद, तो आपको याद होगा। एंड आगे आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि which of the following is not included in the tennis grand slam. आप जानते हैं चार टेनिस ग्रैंड स्लैम आयोजित किए जाते हैं, तो इनमें से आपको बताना है कि उन चारों में से यहाँ पर जो है कौन जो है इंक्लूड नहीं है। US Open, French Open, Austria Open, Wimbledon Open. तो इसका उत्तर सही नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। एंड पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दिया जाता है। एंड अगर आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स पर जरूर लिख के बताइए, उस पर टॉपिक पर जो है आपके लिए वीडियो जरूर लेकर आएंगे। So thank you for watching video, thank you so much.